हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में अपन देखेंगे सिग्नल बेस्ड trading क्या होती है एंड सिग्नल्स के ऊपर आप कैसे ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, आप सभी लोगों को कहीं ना कहीं ग्रुप वगैरह में सिग्नल वगैरह देखते हैं, किसी भी लोग के आप सिग्नल फॉलो करते हैं तो आपको समझ नहीं आता कि उन पर trading करना कैसे है आखिरकार। तो उसी चीज़ के बारे में अपन थोड़ा सा डिस्कशन वगैरह करने वाले हैं यहाँ पे कि trading आखिरकार होती कैसे है, सिग्नल्स पे कैसे किया जाता है। ठीक है, तो उन सारी चीज़ों को अपन थोड़ा यहाँ पे क्लियरली देखेंगे ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए। ठीक है, तो सिग्नल्स trading क्या होती है, दो तीन तरीके से लोग अपने सिग्नल्स वगैरह प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, मुझे नहीं पता वो कैसे देते हैं, सबका अपना अपना तरीका है एनालाइज करने का, चीज़ों को समझने का एंड सिग्नल्स प्रोवाइड करवाने का। बट मैं आपको वो तरीका बता रहा हूँ जिसपे आपको trading करनी है एंड उनके कैसे सिग्नल्स को फॉलो करना है। ठीक है, सपोज यहाँ पे क्या है कि ये हंड्रेड, सॉरी, यहाँ पे आप पे हंड्रेड पे ट्रेड लेनी है। ठीक है, ये एक कोई लेवल है, हंड्रेड नंबर पे लेवल है, हंड्रेड है। ठीक है, एंड इसका जो लो लेवल है वो भी मैं आपको मार्क कर देता हूँ, वो उसका फोर्टी लेवल है, चालीस। ठीक है, अब ऐसा तो है नहीं कि आप गोल्ड में ट्रेड कर रहे हैं और वहाँ पे आप साठ पिप्स का एसएल मेंटेन कर रहे हैं। ठीक है, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए, अदरवाइज बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। वहाँ पे आप छः सात डॉलर तो सबसे कम लोट साइज पे गवा देंगे। ठीक है, तो उसका एक प्रॉपर तरीका होता है। ठीक है, अब मान लीजिए एक ट्रेडर है, उसने आपको बोला कि आपको क्या करना है, एक बाई साइड की एक ट्रेड लेनी है, बाई साइड की ट्रेड ले ली। उन्होंने बोला कि एसएल जो है वो अपना रहेगा फोर्टी पे। ठीक है, और अपना जो बाई रहेगा कि जहां से आपको बाई करना है वो बाई उन्होंने बोला कि आप ऐसे समझिए कि आपको उन्होंने बाई बोला कि जो बाइंग आपका रहेगा वो यहाँ पे रहेगा अप्रोक्सीमेटली कितना माना है यहाँ पे सत्तर कर देते हैं। ठीक है, सत्तर पे आपका बाइंग रहेगा। ठीक है, एंड उन्होंने जो यहाँ पे बाइंग बोला है ये अब मिड लेवल पे बोलते हैं वो। ठीक है, क्या करना है कि यहाँ पे थोड़ा सा कम करते हैं अपन, अपन यहाँ पे रखते हैं पचास से लेके अस्सी के बीच में आपको बाइंग करना है। ठीक है, उन्होंने एसएल दे दिया, बाइंग दे दी, एंड टीपी तो कोई इशू नहीं, टीपी का अपन बाद में डिस्कशन कर लेंगे। अब लोग क्या करते हैं कि उनको बाइंग का पता चला कि अपने को बाई करना है। ठीक है, तो इसका मान लेता हूँ मैं यहाँ पे अस्सी परसेंट वाला लेवल, ये वाला लेवल है अस्सी परसेंट। ठीक है, ये क्या हो गया, ये अस्सी वाला लेवल है, इसको थोड़ा सा अपन लेफ्ट में कर देते हैं। ठीक है, ये अस्सी का लेवल है। अब इसी को मैं पचास का लेवल भी मार्क कर देता हूँ, ये पचास का लेवल यहाँ पे हो जाएगा।
ये यहाँ पे आपका 50 का लेवल हो गया, ठीक है। अब दो चीजें, आपका मार्केट क्या हुआ कि यहाँ तक अप आया, ठीक है। अब समझना मैं जो समझाना चाह रहा हूँ, मार्केट क्या हुआ, यहाँ तक आया, यहाँ तक आते उनको लगा कि अब थोड़ा सा मार्केट यहाँ से क्या होगा, सेल में जाएगा, देन अगेन अपन रिटेस्ट पे यहाँ से बाई करने का प्लान करेंगे, ठीक है। अब समझिए होता क्या है। अब यहाँ पे क्या होगा कि सामने वाले ने क्या किया कि ग्रुप के अंदर छोटी सी एक पोस्ट डाल दी कि इस लेवल पे आपको बाई करना है, कि कहाँ पे, यहाँ पे आपको बाई करना है इस पॉइंट के बीच में, और यहाँ पे आपका एसएल रहेगा, ठीक है। अब समझिए सामने वाले ने एसएल तो बहुत छोटा दिया है, ठीक है, कई बार बड़े भी देते हैं, ज़्यादातर लोग जो हैं मैं गारंटी दे रहा हूँ उनका हमेशा जो एसएल रहेगा वो 30 से लेकर या 40 से एसएल की जो है 30 से 40 पिप्स ऊपर ही एसएल रहेगा उनका, कोई नीचे नहीं देता है उससे, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि आपको समझना पड़ेगा कि trading strategy क्या होते हैं, पैटर्न क्या होता है, तरीका क्या होता है। अब मैं जो सिग्नल प्रोवाइड करवाता हूँ उन पे आपको कैसे ट्रेड लेना है समझिए। मैं एक जोन देता हूँ, ठीक है, मान लीजिए मैंने जोन दे दिया, तो सबसे पहले क्या करना है, जैसे ही मार्केट इस जोन में एंटर करता है तो वहां पर आपको जो ट्रेड लेनी है वो कौन सी लेनी है मैं बता देता हूँ एक बार, कैसे ट्रेड लेनी है, उसका पैटर्न क्या होगा एंड किस तरीके से आप सारी चीज़ों को कंसिडर कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैं ट्रेड प्लेस करूंगा सबसे पहले यहाँ पे मैं एक ट्रेड प्लेस करूंगा छोटी सी, और उसका जो लोट साइज अमाउंट होगा 0.01 की, ठीक है। इससे ज़्यादा कि मैं ट्रेड कोई भी प्लेस नहीं करूंगा यहाँ पर, सबसे पहली चीज़। दूसरी चीज़ मैं ये देखूंगा ट्रेड लेने से पहले कि जो मेरा जोन है कितने जोन के अंदर ट्रेड लेना है। तो 50 और 30 के बीच का डिफरेंस देखें तो करीबन करीबन 30 पिप्स हो गए, राइट। 30 पिप्स के अंदर मैं तीन तरह की ट्रेड लूंगा। सबसे पहले छोटी ट्रेड 0.010, ठीक है। अगर मार्केट इसको टैप करके जाता है तो भी मुझे कोई लॉस नहीं होगा। अगर मैं 0.01 की एक ट्रेड ले रहा हूं और अगर मेरा एसएल हिट करती है 80 पे आते ही, तो मेरे को जो यहाँ पर लॉस होगा वो कितना होगा, चार डॉलर का, ठीक है। अब समझना मैं लॉस कैसे काउंट कराऊंगा आपका। यहाँ पे आपका क्या होगा, चार डॉलर का लॉस होगा। यहाँ पे आपका क्या होगा, फोर डॉलर का जो है वो लॉस हो जाएगा। मैं इसको रेड कर देता हूँ, यहाँ पे फोर डॉलर लॉस इधर रख देता हूँ मैं, ठीक है। सेकंड ट्रेड में क्या करूंगा कि इसके नीचे वाले पॉइंट पे लूंगा, कहाँ पे, जहां पे मिड लेवल है। अब मिड लेवल को मैं कुछ दूसरे तरीके से इंडिकेट करता हूँ, यहाँ पे इसको अलग तरीके से कलर में अपन डिफाइन कर देते हैं, कुछ ऐसा, हाँ सही है, ठीक है। मिड लेवल क्या है, ये 30 वाला लेवल है, ठीक है। 50 के बाद क्या होगा, 60, 60 के बाद 70, 70 से 80, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया मिड वाला लेवल, क्योंकि इनके बीच में 30 का गैप है तो 15 पे काम करेगा, ठीक है। मैं टोटल 3 ट्रेड लूंगा। पहली ट्रेड हो गई 80 पे, सेकंड होगी मेरी कितने पे, 70 पे, ठीक है। थर्ड ट्रेड जो होगी मेरी उससे डाउन 60 पे, और फिफ्थ ट्रेड, फोर्थ ट्रेड होगी मेरी 50 पे, ठीक है। मैं चार तरह के टुकड़ों में ट्रेड को बांट लूंगा। कैसे, मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे एक बार। एंट्री बेस पे ट्रेड कैसे लेंगे, सबसे पहले मैं 80 वाले लेवल पे ट्रेड लूंगा, फर्स्ट ट्रेड लिख भी देता हूँ यहाँ पे, मेरा ये जो रहेगा ये फर्स्ट ट्रेड रहेगा मेरा। उसके बाद सेकंड ट्रेड 70 वाले लेवल पे, यानी कि 10 पिप्स मार्केट थोड़ा और नीचे है तो यहाँ पे मेरा क्या होगा, ये सेकंड ट्रेड होगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, 60 वाले पे यहाँ पे मेरा मार्केट थोड़ा सा और नीचे आएगा, ठीक है। 60 पे आने के बाद मैं क्या करूँगा, थर्ड ट्रेड लगाऊंगा, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, 50, 50 तो मेरा लास्ट जोन था ही, इस पे मैं लूँगा फोर्थ ट्रेड, ठीक है। तो इस तरह 0.01 का मैंने एक ट्रेड लगा दिया, ठीक है। सेकंड मेरा क्या होगा, सेकंड जो ट्रेड मेरा रहेगा वो रहेगा इस लेवल पे, ठीक है। इस पे मैं क्या करूंगा, 0.02 की ट्रेड दूंगा, ठीक है। ये जो लेवल है कौन सा वाला लेवल है, अब मार्केट क्या करता है, यहाँ तक आता है, सॉरी अब मार्केट यहाँ तक आ जाता है, ठीक है। ये जो लेवल है ये लेवल अपना आ गया, कौन सा सेकंड लेवल कौन सा है, 70 का। तो यहाँ पे अपन ने क्या कर दिया, 70 वाला जो लेवल है उसको डिफाइन कर दिया, ठीक है। अब समझिए 70 से लेकर मार्ट तक मार्केट जो है 50 तक जाता है, तो अपने को यहाँ पर क्या होगा, अपने को जहाँ पर लॉस होगा वो कितने का होगा, छह डॉलर का लॉस होगा, ठीक है। यहाँ मैं लिख भी देता हूँ इस चीज को, सेकंड लेवल पे होगा अपने को 6 का लॉस, ठीक है। अब थर्ड ट्रेड लूंगा मैं 60 के ऊपर, ये मेरा हो गया 60 वाला लेवल। यहाँ पे मैं कितने की लूंगा, 0.03 की ट्रेड, ठीक है। ये हो गया। अब मेरा यहाँ 60 पे लिया, 10 जो पिप्स है उसका मेरा एसएल जाएगा, अगर 40 तक मानता हूँ तो मैं, तो यहाँ पे आप कैलकुलेट कर लीजिए इसको कितना होगा ये, ठीक है। अगर 70 से लेता था तो 70 और मेरा 10 20 30 40 का लॉस होता था, ठीक है। तो आपको लॉस कैलकुलेट करना है किस तरीके से ले रहे हो, थोड़ा ऊपर नीचे भी हो सकती है सारी चीज़ें, आपको प्रॉपरली देखना है, समझना है, देन उसके बाद ट्रेड प्लेस करना है।
ठीक है, तो मेरा जो लॉस होगा यहाँ पे कितने होगा, थ्री इंटू टू, तो सिक्स डॉलर का होगा, सेवन डॉलर का होगा, वो आपको कैलकुलेट करना है। सेम इसी तरह आपको अपना खुद का ट्रेड प्लान करना पड़ेगा, ठीक है, कि आपका जो लॉस है वो कितना रहेगा, किस तरीके से आप मेंटेन करेंगे, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा कि अगर मैं थर्ड ट्रेड यहाँ पे सिक्सटी पे प्लेस करता हूँ तो फोर्टी और फोर्टी मेरा दो, ठीक है, तो जो टोटल मेरा लॉस होगा यहाँ पे छः डॉलर का लॉस होगा, ठीक है। ये यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिक्स डॉलर का लॉस होगा मेरा यहाँ पे, ये मैंने लिख दिया है, ठीक है। अब मेरा फाइनल ट्रेड है टेन पिप्स वाला, जिसपे मैं क्या करूँगा, चार डॉलर का एंट्री लूँगा। तो यहाँ पे क्या होगा, मेरा कितना लॉस होगा, अगर मार्केट दस पिप्स भी जाता है तो चार डॉलर का लॉस होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेरा टोटल लॉस काउंट होगा चार डॉलर आ जाएगा इधर लास्ट में, ठीक है। और मेरी ये क्या होगी, फोर्थ एंट्री हो जाएगी यहाँ से, ये मेरी फोर्थ एंट्री, ठीक है, ये मेरी फोर्थ एंट्री हो गई, ठीक है। अब सारी एंट्रीज मैंने बता दी, अब समझना मैं कहना क्या चाहता हूँ आखिरकार। अगर मेरा मार्केट यहाँ तक आया, एक मिनट, अगर मार्केट क्या होता है थोड़ा नीचे तक आता है, देन मेरे इन सभी लेवल्स को टच करता हुआ जाता है, ठीक है। अब जो मैं कह रहा हूँ वो समझना, तो मेरी जो फर्स्ट एंट्री थी वो थी यहाँ पे, ठीक है, और मेरा जो एसएल था वो था यहाँ पे, ठीक है। तो मेरे को कितना लॉस होगा टोटल, टोटल जो मेरे को लॉस होगा लगभग लगभग बीस डॉलर का लॉस होगा यहाँ पे। कितने का, ट्वेंटी डॉलर का, ट्वेंटी जो डॉलर है उसका मुझे लॉस होगा यहाँ पे टोटल, ठीक है, कोई इशू नहीं, ट्वेंटी डॉलर का मुझे लॉस होगा। कितने में टाइम फ्रेम पे, अलग अलग टाइम फ्रेम पे मैंने एंट्री वगैरह प्लेस की सारा कुछ। अब सोचिए ये मार्केट यहाँ से अप जाता है यहाँ पे, कितने पे, मेरा मार्केट यहाँ पे था और यहाँ से मार्केट अप जाना शुरू करता है कौन से लेवल से, पचास से, ठीक है, लास्ट एंट्री पचास। अगर मार्केट पचास से साठ जाता है, लास्ट वाली ट्रेड की बात कर रहा हूँ मैं, इसको हटा देते पीएनएल को। अगर मार्केट पचास पिप से जाना शुरू करता है, यानी कि पचासवां लेवल है, ऐसा कुछ भी समझ लीजिए आप, पचास जो मैंने एंट्री पॉइंट दिए वहां से आप एंटर करते हैं, एंटर फिफ्टी पे आप एंटर करते हैं, ठीक है। आपका मार्केट अगर साठ पे जाता है यहाँ पे, तो आपको जो बेनिफिट होगा चार डॉलर का लास्ट वाला entry zero point zero zero four, तो यहाँ पे चार डॉलर का प्रॉफिट हो गया।
आपने सेम लिखना है कि आपका वही एंट्री 50 पे आपने एंटर कर रखा है, अब 60 से ऊपर कितना आएगा, 70, 70 पे जाता है तो यहीं पे आपको आठ डॉलर का फायदा होगा, ठीक है। सेम चीज लिख देता हूँ, 50 से आपने एंटर कर रखा है, 50 से मार्केट क्या करता है, अगर 80 पे जाता है तो यहाँ पे आपको टोटल कितना, बारह डॉलर का प्रॉफिट होगा, ठीक है। आपका मार्केट क्या करेगा, बारह डॉलर का प्रॉफिट देके जाएगा कहाँ तक, सॉरी 60, 70, 80 तक जाने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ट्रेड प्लान करना है, यानी कि आपके मार्केट ने कितना दे दिया टोटल, जो प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट एंट्री पे बारह डॉलर का प्रॉफिट दे दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट एंट्री पे बात करते हैं, एक मिनट, आपने क्या किया यहाँ पे, आपका जो नेक्स्ट एंट्री था वो कितने पे बना था, 0.03 वाला जो एंट्री है ये बना था 60 के ऊपर, ठीक है। लिख देता हूँ, अगर आपने 60 पे एंटर किया बाई के लिए, ठीक है, अगर आपका मार्केट 60 से क्या करता है, 70 की तरफ जाता है, तो आपको जो बेनिफिट होगा यहाँ पे, ठीक है, तीन डॉलर का बेनिफिट होगा यहाँ पे, राइट। उसके बाद क्या होगा कि अगर आपका मार्केट 60 लिख देता हूँ अगेन, 60 से 70 चले गया, 70 से मार्केट जाएगा 80 पे, तो 80 पे आपको कितना होगा, छह डॉलर का फायदा होगा, ठीक है। तो आपने क्या किया, सेकंड एंट्री से छह डॉलर और कमा लिए, इसको भी लिख देता हूँ इधर। नेक्स्ट, अब आपका, आपने 70 पे एंटर किया, ठीक है, आपका मार्केट 80 तक गया, ठीक है। 80 जाने के बाद कितना फायदा होगा आपको यहाँ पे टोटल, अगर बात करें तो 70 से 80 गया तो आपको यहाँ पे दो डॉलर प्रॉफिट बन गए, ठीक है। अब यहाँ तक तो वो लेवल आ चुके जिसमें आपका एंट्री जोन तक कवर किया है मार्केट ने ओनली सिर्फ। अब मान लीजिए फर्स्ट एंट्री आपने 80 पे प्लेस की, अब 80 से मार्केट ओनली सिर्फ 90 पे जाके रुक जाता है, ठीक है। 80 से मार्केट क्या करते हैं, 80 से आप एंटर करते हैं और 80 से जो मार्केट है अपना 90 पे जाके रुक गया और यहाँ पे 0.01 का आपने एक डॉलर बनाया, ठीक है। ये आपका पूरा एंट्री सेटअप मैंने बता दिया। तो अब आपका टोटल अगर प्रॉफिट की बात करें तो आपका जो 0.04, ठीक है, उसमें आपने कितना डॉलर कमाया, बारह डॉलर प्रॉफिट प्लस आपका यहाँ पे क्या हुआ, जो सेकंड एंट्री था 60 पे, ठीक है, उसमें आपने कितना डॉलर कमाया टोटल, वो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह करके आपको सारे एंट्रीज वगैरह का जोड़ लेना है। तो सेकंड एंट्री में अपन क्या किए, छः डॉलर का प्रॉफिट किए, थर्ड में अपन ने यहाँ पे टू डॉलर का किए एंड लास्ट में अपन ने यहाँ पे वन डॉलर का, ठीक है। तो आपका जोन के अंदर ही बीस डॉलर का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, क्या बोला मैंने, जो बंदा आपको ये कहता है कि 80 से लेकर 50 के बीच में आप बाइंग करो तो आप रैंडम ट्रेड, अब मान लो ये ट्रेड आप 20 की यहीं पे डाल दे तो आपका 20 का लॉस होता, अदरवाइज आपको लॉस भी होता है तो लॉस कितना सा होता है, मैंने आपको जो टोटल लॉस बताया बीस डॉलर का, और आपका मार्केट अभी तक जोन से सिर्फ एक पिप दस पिप्स निकला है ऊपर, ठीक है, जिसमें भी अगर मैं इसको हटा देता हूं तो उन्नीस डॉलर तो आपके यहीं पे रिकवर हो गए। कहाँ कहाँ पे मैं बता देता हूँ। आपने क्या करना है, यहाँ से आपकी फाइनल ट्रेड स्टार्ट हुई, यहाँ तक जाते जाते आपके बीस डॉलर का लॉस कवर हो जाएगा, ठीक है। अब सोचो यहाँ पे जाके आपके बीस डॉलर का लॉस कवर हो गया, तो मार्केट अगर ट्वेंटी पिप्स और ऊपर चले गया तो आपको यहाँ पर जो बेनिफिट है ट्वेंटी डॉलर का बेनिफिट हो जाएगा आपका, जो यहाँ पे आप एंट्री प्लान करते हैं बीच में डालते हैं उससे आप बच जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह की जो एंट्रीज होती है उनको सिग्नल बेस्ड एंट्रीज करते हैं, वो सिग्नल बेस्ड जो एंट्री होती है सेम इसी तरह ली जाती है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं एक एग्जाम्पल से समझा देता हूँ आपको, ठीक है, समझ में आ जाएगा। अब समझिए मैंने आपको एक एंट्री दी गोल्ड पे, ठीक है। अब गोल्ड पे आ, मैंने कुछ कोच भी यहाँ पे एक एंट्री दे दी, मैं आपको यहाँ पे एक एंट्री दे देता हूँ। आपने एक से ड्रॉ कर लिया कि जब भी मार्केट इस लेवल से इस लेवल के बीच आएगा मैं कुछ एंट्री प्लान करूंगा, ठीक है, और ये मेरा एसएल हो जाएगा। मैं हर चीज लिख लिख के समझा देता हूँ आपको। यहाँ पे ये मेरा एसएल हो गया, इसको लाल कर देता हूँ मैं सबको, ये मेरा एसएल हो गया, ये मेरा लास्ट पॉइंट हो गया, इसको मैं थोड़ा ग्रीन टाइप में कर देता हूँ, ये मेरा नेक्स्ट पॉइंट हो गया, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं देख लूंगा कि जोन जो टोटल है वो हंड्रेड पिप्स का जोन है जिसके अंदर मुझे एंट्री लेनी है, तो मैं हर ट्वेंटी ट्वेंटी पॉइंट्स पे एंट्री प्लान करूंगा, ठीक है। तो मेरा जो फर्स्ट एंट्री रहेगा, जैसे मार्केट टैप किया तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सबसे पहले मेरी एक एंट्री डालूंगा जीरो पॉइंट जीरो टू की, अपने अकाउंट साइज के अनुसार लॉस को मेंटेन करते हुए चलना है। सेकंड, जैसे ही ट्वेंटी पिप्स डाउन आया मैं यहाँ पे नेक्स्ट एंट्री डालूंगा, कितने की, यहाँ पे जो मेरा नेक्स्ट एंट्री है जीरो पॉइंट जीरो टू की, ठीक है, ये मेरा नेक्स्ट हो गया। थर्ड एंट्री मेरा यहाँ पे रहेगा जीरो पॉइंट जीरो टू का, ठीक है। फाइनल एंट्री जो है मेरा यहाँ पे रहेगा जीरो पॉइंट जीरो टू का, ठीक है। और ये मेरा एसएल है, तो यहाँ पे एक ऑर्डर ब्लॉक भी है, तो मैं बिल्कुल एसएल के पास एक हल्की सी एंट्री और लगाऊंगा और यहाँ पे मैं लगाऊंगा मेरे अकाउंट का मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट लेना जीरो पॉइंट टेन की, ठीक है। अब मार्केट क्या करता है कि अगर मान लीजिए मेरा मार्केट यहाँ से यहाँ तक मुझे प्रॉफिट लेना है, ठीक है, यहाँ से मेरा सारा एंट्री प्लेस हो गया, ये मेरा एस एल है। तो यहाँ से एक समझना, मेरे को टोटल जो लॉस होगा सब चीज़ों को मिला के मेरे को ट्वेंटी डॉलर का लॉस हो रहा है, लेकिन ये मेरा जीरो पॉइंट जो जीरो टेन की एंट्री है, अगर वो यहाँ तक भी जाता है तो भी मेरा सारा लॉस कवर करके मुझे प्रॉफिट दे के जाएगा वो, राइट। समझ रहे हैं आप क्यों? क्योंकि ये क्या है, बहुत बड़ी एक एंट्री है जीरो पॉइंट जीरो टेन। यहाँ से मार्केट आया, अगर मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, कितना दिया, ओनली सिर्फ टेन पिप्स कलेक्ट किए तो भी मेरे दस डॉलर बन जाएंगे। अगर मार्केट ऊपर दस गया मेरे बीस डॉलर बन जाएंगे, अगर मार्केट यहाँ गया मेरा तीस डॉलर तो एक सिर्फ सिंगल एंट्री से बनेगा, और इस एंट्री का जो एस एल है वो ओनली सिर्फ दो या तीन डॉलर का एस एल बनेगा, राइट। समझ रहे मेरी बात आप? तो इस तरह से आपको एंट्री एंड एग्जिट्स वगैरह प्लान करने, जिससे आप सारी चीजों को प्रॉपरली तरीके से समझ पाएं। तो आई होप आपका जो वीडियो है काफी अच्छा लगा होगा, आपको समझ में भी आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.